अखिल भारतिय ब्राह्मन सवा के पूर्व राश्ट्रिय अध्यक्ष और बुद्ध बिहार के संस्तापक पंडित मदल लाल शर्मा की 22 वी पूर्णेतिती पर सर्धानजली सवा का आयोजन किया गया कारिकरम का आयोजन रोहिनी सेक्टर तीन इस्तित युवाशक्ती मंदल स्कूल में किया गया इस अफसर पर समाजिक एवं राजनितिक जगत की कई प्रतिस्टित हस्तियों ने अपनी उपस्तिती दर्च कराई कारिकरम में आये सभी अतीतियों ने तस्वीर पर पुश्व अर्पित कर उन्हें सर्धानजली अर्पित की इस मौकी फर सभी अतीतियों ने उनके द्वारा समाज में किये गए विकास कारेों की जम कर प्रसंसा की कारिकरम में आये हुए सभी लोगों ने कहा कि पंडित मदनलाल शर्मा आज भी सब के दिलों में जिंदा है गौर्टलब है कि पंडित मदलाल शर्मा के द्वारा समाज में किये गए विकास कारे को कभी बुलाया नहीं जा सकता उन्होंने विशेश रूप से समाज में मजदूर तबके के लोगों की मदद की है असल नियूज ब्योरो रिपोर्ट मैं सुबे सिंग सर्मा भारी दिली से ब्रह्मन सवा से जूड़ा हूँ आज हम देख रहे हैं हमारे समाज के प्रेना सरोत पंड़त मदला सर्मा जी की 22 वी उन्हें तित्थी मनाई जा रही है हाजारों की संख्या में सब लोग उनको सर्दांजली देने के लिए आये हैं हर वर्ग का हर समाज का आदमी यहां पर उनको सर्दांजली देने के लिए आया है वो हमारे समाज से ही नहीं सभी वर्गों के समाज से प्रेना सरोत रहे हैं उन्होंने हमेशा गरीबों को बेसाहरों को सहरा दिया है गरीबों को मकान तक दिये हैं शिक्षा के छेतर में भी इंजिनरिंग के छेतर में भी खेलकूद के छेतर में भी इन्होंने नाशनल इंटरनेशनल स्टेट लेओं तक के भी बच्चों को मोटिवेट करके इन्होंने आगे प्रेणा दी है इनाम तक दिये हैं और आज उनके स्कूल कॉलिज इंजरिंग कॉलिज के बच्चे निकले वे आई एस आई पी एस एंड स्पोर्ट में भी बहुत अच्छे उंचे पदोपे कारेजत हैं हमें ऐसे वीबूती हमारे समाज में पैदा हुई हम कहते हैं प् समाज और वर्क के लिए तो काम किया ही है अपने बच्चों को भी बहुत अच्छे संस्कार दिये हैं जो कि आज हम देख रहे हैं बार 22 पुन्यति थी पे हाजारोवे संख्या में हर छेत्र पूरा दिल ली क्या यहां पर आज उनको सर्दांजित देने के लिए पदारे हु ज़िए और हमारे को इससे भी बहुत बड़ी प्रेना मिलेगी और समाज गए उनकी इतना अध्यों की जैसे कोई आएं Party में को को अपने स्कूलjung में दे रहे हैं और एक प्लानिंग है एक एजंडे के तहित काम कर रहे हैं यह नहीं कि खाली एक धन कमाना धन कमाना इनका विशय नहीं है इस परिवार ने बहुत बड़ा होस्पिटल भी बना रखे हैं अधुली रामा वियार में भी गरीब बच्चों के लिए स्कूल खोल रखे हैं वहाँ पर टोटली बच्चे फ्री ओप एजुकेशन लेते हैं टैक्निकल एजुकेशन लेते हैं और बच्चों को चबी जनुरी परेड में देखा कि उन्होंने इस स्कूल का इतना शांदा प्रफरमेंस रहा है चबी जनुरी प्रेड में उनको नेशनल आवार से नवाजा गया है औ लेकिन हमें बहुत शांदार और इससे हमें प्रेड मिलते हैं जय भारत जय हिंद जय पंडित मदलाल शर्मा जी जिनोंने यूवशक्ति मोडल स्कूल बरम शक्ति ट्रस्ट जिसमें होस्पीटल बुद्ध विहार और रामा विहार कलोनियों की स्तापना की समास सेवा की उन जो छात्र यहां से पढ़कर के निकल करके पूरे देश की सेवा कर रहे हैं और यह 22 पुन्यतिती मनाई जा रही है इस वर्ष करोना महमारी के कारण उनकी पुन्यतिती नहीं मनी थी इसलिए लोगों में बड़ा उस्सा है अभी संस्ता ने यह निन्या किया है कि जो 25 वी अ जिन जी लोगों ने काम किया है जो उनसे जुड़े रहे जिन्होंने उनका सहयोग किया उन लोगों को हम सम्मानित करेंगे यह हमने 25 वी एनवर्सरी पर कारे करम की घोशना करने जा रहे हैं इस वर्ष धन्यवाद जैसे स्कूल है चात्रों को शिक्षा होस्पीटल है लोगों की सेवा बिमारी में उनको निम्रेट पर जो बिमार है और पैसा नहीं खर सकते तो संस्ता द्वारा उनका मुफ्त इलाज किया जाता है यह सेवाएं समाज के लिए की जाती है देखिए ट्रस्ट हमेशा शिक्षा के चेत्रे में हमने कम से कम नहीं तो सैकड़ों चात्र जो फीस नहीं दे सकते थे वैसे तो EWS चली रहा है लेकिन उसके बाद भी higher education के इंदर जो फीस नहीं दे सकते उसकी फीस जो है संस्ता देती है एक भगवान परशुराम कोलेज ज सुना होगा उसके अंदर भी मैं secretary हूँ और वहां भी जो बच्चे लायक हैं लेकिन पैसे के पीछे से उनको शिक्षा नहीं मिल पाती तो उसमें संस्ता उनको धन से सयोग करती है अबावित नहीं होगा हां धन की वजह से कोई लायक बच्चा धन की वजह से कोई लायक आपके बाव जी समाज सेवा में सरहनी उगदार रहा क्या संदेश देंगा आम लोगों को कि किस तरह से सेवा की जाए हम यह जो बाव जी की विशाल पुन्यती थी 22 साल होने के बाद भी मनाते हैं वह समाज को संदेश देने के लिए बनाते की धन जोड़ करके रख लोगे तो वो क्या पता बच्चे लायक निकले नालायक निकले लेकिन यदि समाज में लगाएंगे तो एक रुत्बा रहेगा एक लोग याद करेंगे आज हमारे बाव जी अमर हैं हम कहीं भी ट्रेन में हवाईजाज में कहीं जाते हैं और अपने बाव जी का परीचे देते हैं तो लोग बड़ी सर्दा से हमें आदर समान देते हैं और हमारा मान समान करते हैं